अस्सलाम एवरीवन, ये देखिए सुबह ब्रेकफास्ट की हो रही है प्रिपरेशन। तो इधर ही मैं बना रही हूँ चाय और यहाँ पर थोड़ा सा ब्रेड को सेक लूँगी और यहाँ पर मैं बनाऊँगी पनीर के पकौड़े, क्योंकि आज हस्बैंड घर पर ही हैं। तो ये बेसन को मैंने सबको छान लिया है और इसमें मैं मिला दूँगी थोड़ा सा सॉल्ट और रेड चिली पाउडर, क्योंकि ये पनीर का जो बैटर बनाएँगे उसमें बस मैं यही यूज़ करूँगी। और बस इसको अच्छे से कर लेंगे बीट, ताकि इसमें एक भी लम्स ना रहे। तो इन सब चीज़ों को देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर करते जाएँगे बीट। और फिर ये जो पनीर है हमारा, इसको हम कर लेंगे कट। आप किसी भी शेप में से कट कर सकते हैं। मैं इसका पकौड़े इस तरह से बनाऊँगी। पहले जो ये बड़े पीसेस हैं इनको ऐसे ही डिप करके फ्राई करूँगी और फिर इनको कट करूँगी। आप आगे का प्रोसेस आप देखते जाइए। और ये पनीर हमारा यहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पकौड़े बनकर हुए थे रेडी। ये देखिए इस तरह से मैंने पनीर को कट कर लिया है। अब इस पनीर पर मैं यहाँ पर थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सॉल्ट और थोड़ा सा चाट मसाला सभी स्प्रिंकल कर दूँगी दोनों साइड से, इसको उधर से भी, और सब इसको स्प्रिंकल कर दूँगी। इससे क्या होता है ना कि पनीर जो हमारा होता है वो बहुत ज़्यादा फीका सा नहीं लगता। जब हम पकौड़े खाते हैं तो उसमें थोड़ा टेस्ट आता है, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं पकौड़े। ये देखिए इस तरह से सभी पे मैंने कर दिया है स्प्रिंकल। थोड़ा सा इसको फ्लिप करके भी पनीर को मैंने स्प्रिंकल कर दिया था इस पर। और बस सब हमारे पकौड़े बनने के लिए रेडी हैं। अब इस तरह से देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी को मैंने ऐसे रखा है और ये मैंने कढ़ाई को रख दिया है। हाई फ्लेम पर ही रखेंगे, क्योंकि अगर लो फ्लेम पर रखेंगे तो ये सब एब्जॉर्ब कर लेगा। और इस तरह से बड़े बड़े पीसेस हम इसमें कर देंगे डिप कढ़ाई में और फिर इनको हम बाद में कट करेंगे। इस तरह से जब हम पकौड़े बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर रेडी होते हैं पकौड़े। तो बस इस तरह से ही बनाऊंगी आज मैं इसके पकौड़े। और ये देखिए ये हो गया इस तरह से हमारे पकौड़े जो बड़े हुए हैं। अब जब मैं इनको फ्राई करूँगी, फुल फ्राई करूँगी, तो इनको कट करके इसमें से टू टू पीसेस करके, या जो कोई बड़ा होगा उसमें से थ्री भी हो जाएंगे। इस तरह से मीडियम साइज़ के पीसेस करके इसमें बनाऊँगी मैं इसके पकौड़े। ये देखिए मैंने सभी सभी को कर लिया इस तरह से फ्राई। और बस अब मैं इसको इसमें फिर मैं इनमें कट लगा दूँगी और कट लगाकर मैं फिर अगेन इनको फ्राई करूँगी तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प हो जाएंगे पकौड़े। और जैसे मार्केट के पकौड़े आएंगे वैसे लगेंगे। देखिए इस तरह से मैं इनके कर रही हूँ पीसेस, छोटे छोटे पीसेस मैं इसके बना रही हूँ, बहुत छोटे भी नहीं, मीडियम साइज़ के पीसेस हम बनाएंगे। और इस तरीके इस ट्रिप से आप लोग भी बनाकर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर और तैयार होते हैं paneer pakora. तो बस ये आज हस्बैंड घर पर ही थे तो मैंने सोचा कि पनीर रखा था फ्रिज में, तो मैंने सोचा पनीर के पकौड़े बना देती हूँ।
उनको थोड़ा अच्छे भी लगते हैं और जब ऑफिस नहीं जाते तो थोड़ा टाइम भी होता है कि अच्छे से नाश्ता कर लें, नहीं तो बहुत ज़्यादा हैवी नाश्ता नहीं करते हैं हस्बैंड। उनको बहुत लाइट ब्रेकफास्ट लेना ही पसंद है। रोटी वगैरह, पकौड़े वो कुछ भी नहीं खाना चाहते हैं ऐसा जब ऑफिस जाते हैं। तो आज घर पर ही थे तो मैंने सोचा थोड़ा स्पेशल कुछ बनाया जाए, तो फिर मैंने ये पकौड़े बनाए और सभी को बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। और मम्मी आई हुई हैं, खैर मम्मी तो कुछ खाती नहीं है ऐसा फ्राई हुआ हुआ कुछ भी मम्मी ज़्यादा लेती नहीं है, तो लेकिन आज मैंने बनाया था तो थोड़ा सा उनको भी टेस्ट कराया। और इस तरह से देखिए अब मैंने इनको फुल फ्राई कर रही हूँ तो पूरा मैंने डाल दिया कढ़ाई के अंदर। और ये देखिए कितने टेस्टी पकौड़े जो हैं बनकर हमारे रेडी हुए हैं। देखिए इस तरह से मैंने एक बैच पूरा निकाल लिया है और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी paneer pakora बनकर हो गए हैं रेडी। और अब मैं इनको सर्व कर देती हूँ। और फिर ये देखिए दोपहर हो गई है, तो दोपहर में मैं यहाँ पर बनाऊँगी आज बिरयानी। आज फ्राइडे है तो बस ये बिरयानी के लिए मैंने यहाँ पर ये पोटली तैयार करते हैं। हम यखनी बिरयानी बना रही हूँ, यखनी वाली पुलाव भी कह सकते हैं, बिरयानी है ये, इसको बना रही हूँ मैं। कई बार मैंने रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर की है, मम्मी ने भी। और ये देखिए यहाँ पर आ गई हूँ मैं अंदर और थोड़ा सा घर पूरा बिखरा हुआ है क्योंकि बच्चे <laughs> अभी मॉर्निंग में तो ऐसा ही हो रहा है। बस जल्दी से अब मैं इसको क्लीन कर दूँगी यहाँ से सब। ये बच्ची आई हुई है पढ़ने, ये भी करेगी। ये देखिए पूरा किचन में कितना मैस हो रहा है। मैंने किचन वगैरह सब कुछ क्लीन कर लिया है और बस ये जो मैंने पोटली बनाई थी वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। और ये अनियन और आ, सभी कुछ ये मैंने यखनी को कर लिया है रेडी। पूरा हमारा जो यखनी है वो रेडी हो गई है। देखिए जो हमारी बिरयानी है, यखनी हमारी हो गई है तैयार। अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये मैंने बघार कट कर लिया, उसमें थोड़ी ग्रीन चिली भी डालूंगी। और आ गए हैं हमारे यहाँ पर समोसे, क्योंकि समोसे हैं ना अब सर्दियों में धूप निकले तो समोसे चाय के साथ बड़े टेस्टी लगते हैं। और अभी थोड़ा खाने में जो है टाइम है, थोड़ी प्रिपरेशन कर रही हूँ। फ्राइडे है ना, थोड़ा सा जो है अपना इबादत भी करनी होती है, थोड़ा सा नमाज़ के साथ साथ कुरान भी बहुत ज़रूरी होता है, तो इसलिए जो है ना जल्दी जल्दी से अब मैं प्रिपरेशन में लग गई हूँ। और ये देखिए पोमेग्रेनेट भी है, ये मैंने जो है ना कोरिएंडर भी मंगाया है। चटनी हमारे यहाँ पर ख़त्म हो गई है तो मैं चटनी बनाऊँगी इसकी। और ये देखिए ये देखो हमारे यहाँ पर आ गए हैं गेस्ट हमारी आ, मेरे हस्बैंड की खाला हैं तो वो आई हैं। एक्चुअल में लगती तो नानी है बोलते हैं उनको खाला हैं तो वो आई हैं तो मैं जल्दी से उनके लिए लेके जा रही हूँ ये नाश्ता। खाना तो मैंने उनको खिला दिया है।
देखिए मुदस्सिर की वो आई है रिश्ते की लगती तो है नानी लेकिन उनको खाला बोलते हैं तो अमरीन उनका नाश्ता करा रही हैं लेके जा रही हैं चलो।
हाँ बिरयानी बनाई थी तो मैंने बोला थोड़ा टेस्ट कर लीजिए आप भी और बस ये नाश्ता जो है मैं लेकर जा रही हूँ उनके लिए। तो चलिए वो नाश्ता करेंगी।
बाहर बैठी
थोड़ा बाहर ही बैठी हैं, थोड़ा धूप में बैठना थोड़ा अच्छा लगता है तो इसलिए देखिए यहाँ पर वो बैठी हुई हैं और और ये देखिए यहाँ पर हम लोग शाम की चाय एंजॉय कर रहे हैं और बच्चे अपना जो है खेल रहा है, ये देखिए हम इतनी मस्ती हो रही है, कैसे खेला जा रहा है। और जब हस्बैंड घर पे होते हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और इतना ही ज़्यादा उनको परेशान करते हैं, अपने डैडी को बोलते हैं बाहर जाना है, बाहर जाना है। अब तो खैर मम्मी आई हुई हैं तो बहुत ज़्यादा दिल लग रहा है बच्चों का सबका। तो पी लीजिए। हॉट हो रही है। हाँ?
आओ चलो वहाँ चल रहे नीचे।
छोटी सी हाँ।
पी लीजिए। पी लीजिए।
बड़े घर में।
छोटू सा कप है आपका। गिर जाएगी।
पी लीजिए। ये देखिए यहाँ पर खेल रहे हैं बच्चे और मम्मी ले आई हैं रोटी बनाकर बच्चों के लिए। तो अब इनको रोटी खिलाऊँगी और मैं यहाँ पर खेल रही मेरा बस। बस और मत लगाओ पूरा फेस आपने डर्टी कर लिया अब अपना।
और यहाँ देखिए मैंने ये लगाया और इसमें बैंगल पूरी डाली।
हम्म। चलिए अपनी रोटी फिनिश कर दीजिए। बस इसी के साथ करते हैं वीडियो का एंड। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.